अब हम लोग यहां पर नेक्स प्रॉल्म के उपर बात करने जा रहे हैं और देखते हैं यह नेक्स प्रॉल्म क्या है एक बैटरी एज 9 बोल्ट की उसको कनेक्ट किया गया इन स्रीज विद रेसिस्टेंस आप वैल्यू 0.2 ओम, 0.3 ओम, 0.4 ओम, 0.5 ओम, 12 ओम अब हमारे को निकालना है पोटेंचिल डिप्रेंस एक्रॉस तो सबसे पहले जब भी ऐसे प्रॉल्म आ जाए तो अब सबसे पहले एक सर्क्री डियाग्राम बना लीजे एक्कॉर्डिंग तो तो आपने क्या-क्या 0.2 ओम, 0.3 ओम, 0.4 ओम, 0.5 ओम, 12 ओम को स्हरीज याए जैसा कि प्रॉल्म में कहा जा रहा है उसके एक्रॉस आपने 9 बोल्ट के बैटरी कनेक् कर दी ए जो कि प्रावम में बताया गया है, हमारे को निकालना है 12 Ohm के across का potential difference, माल लिया जाए इसके across का potential difference V' है, और इससे हो के current I pass कर रही है, तो what is the potential difference V' from the Ohm's law, I into R, that means I into 12 Ohm, to I into 12 Ohm, this one is the potential difference across the 12 Ohm resistor, जो कि V' के एक वल है, अब हमारा purpose क्या निकालना है, I की value, अब I कैसे निकलेग हम लोग इसका total resistance निकाल लेंगे, पांचो जो connected है, स्रीच combination में, तो कितना होता है, बताया है, स्रीच combination में effective resistance या total resistance सबको add कर देते हैं, और हर एक resistance के थूर्ग current सेम जाता है, वही current होती ही, जो current in the circuit होती है, तो current I के वले कितनी हो जाएगी, V, that means 9 volt, जो total potential difference apply किया गया, पा 9 volt, 9 volt divided by पांचो resistance का sum, जो कि effective resistance है, तो 0.2 ohm plus 0.3 ohm plus 0.4 ohm plus 0.5 ohm plus 12 ohm, तो 9 divided by 13.4, जब इसको add करेंगे, तो 13.4 आएगा, इसको divide करेंगे 9 को 13.4 से, अज काल्कुलेट करेंगे, तो it will come out 0.67 ampere, तो इसका मतर्ग current in the circuit कितनी होगे, 0.67 ampere होगे, और वही current 12 ohm resistance से जाएग क्योंकि सारे के सारे strange combination में connected है, तो what is the potential difference across 12 ohm resistor, तो 12 into resistance, current I into resistance R, तो current I के वाली कितनी निकाल रखे, 0.67 ampere into 12, 8.06 volt, मतलब इसके cross का potential difference, approximately 8.06 volt आएगा, जिसको आप 8 volt भी approximately लिख सकते हैं, या 8.1 volt भी लिख सकते हैं, तो इसको calculate करने के वाद, finally the potential difference across 12 ohm resistor will be 8.06 volt, तो इस तरीके से, एक और application हमने discuss किया है, जो कि series combination of resistance के उपर based है, अब आगे देखते हैं, कुछ और concepts के उपर हमें बात करते हैं, और अगला concept जो मैं बात करने जा रहा हूँ, वह आपका है, parallel combination of resistors, right?